हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने आर्म होल की कटिंग मैंने पिछली वीडियो में आपको बताई थी कैसे करनी है। और ये देखिए, सात, साढ़े सात इंच तक मैंने आर्म होल की कटिंग बना ली है, इसे सीधी सीधी बनाई है। और ये देखिए, नीचे हमने इसमें design के लिए 118 फंदे डाले हुए थे, क्योंकि ये design तेईस तेईस के मल्टीपल से बनता है, प्लस इसमें तीन फंदे और ऐड कर देंगे तो इस design को बना सकते हैं। देखिए इसमें पांच हमारे ये design बने थे, तो तेईस पंजे एक सौ पंद्रह होते हैं, प्लस तीन फंदे ऐड करें एक सौ अट्ठारह में हमने ये बनाया है। और मैंने यहाँ पर देखिए, यहाँ पे मैंने आठ फंदे ऊपर माइनस कर दिए थे, घटा दिए थे, तो 110 फंदे में हमने ये cardigan तैयार किया है। सिर्फ design के लिए हमने यहाँ पर 118 फंदे डाले थे, बाकी मैंने यहाँ पे 10 फंदे कम कर दिए हैं जब मैंने ये सीधा सीधा स्टार्ट किया है। और फिर देखिए ये मैंने पूरा बना लिया है बैक साइड का। बैक साइड का पार्ट हमारा कंप्लीट है। अब हम front side का बनाएंगे कि front side में देखिए कितने फंदे ऐड करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने front side के पार्ट में पैंसठ फंदे डाले हैं, यानी कि हमने देखिए घटाकर यहाँ पर 110 फंदे कर दिए थे। तो मैंने front side में 110 का आधा यानी कि 55 प्लस हमने 10 फंदे बटन पट्टी के एक्स्ट्रा लिए हुए हैं, यानी कि पैंसठ फंदे, 65 फंदे मैंने इसमें डाले हुए हैं। अब हम पहले देखिए बटन पट्टी बनाएंगे। और ये मैंने देखिए जब हम ये वाला design बनाएंगे ना तो ये दो फूल ही आएंगे इसमें। फोर्टी नाइन फंदे का हमारा ये दो फूल आएंगे, यानी कि तेईस तेईस फोर्टी सिक्स छियालीस फंदे प्लस तीन फंदे, फोर्टी नाइन फंदे में यहाँ तक design बन जाएगा। और दस फंदे बटन पट्टी के तो हमारे हो जाएंगे। तो ये देखिए फोर्टी नाइन में दस फंदे ऐड कर देंगे तो फिफ्टी नाइन फंदे प्लस छः फंदे हमारे एक्स्ट्रा होंगे। तो एक्स्ट्रा फंदे होंगे तो हम यहाँ पर यहाँ पर बना लेंगे, चाहे आप सीधा सीधा बना लीजिए चाहे उल्टा उल्टा बना लीजिए, क्योंकि लास्ट में अगर हमारे फंदे ज़्यादा होते हैं तो हम उल्टा उल्टा बना लेते हैं, तो ये हमारा स्टिचिंग में काम आ जाता है। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको कैसे बनाएंगे। पहले हम बनाएंगे बटन पट्टी, डिज़ाइनर बटन पट्टी बनाएंगे। ये देखिए पहला फंदा हम उतार लेंगे ऐसे, फिर धागे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागे को पीछे करेंगे। ये देखिए बैक लूप से ऐसे लेंगे और ऐसे बनाएंगे सीधा फंदा, फिर आगे करेंगे एक फंदा उल्टा, फिर ये देखिए बैक लूप से एक फंदा ऐसे लेंगे, सीधा बना लेंगे।
फिर धागे को अपनी ओर करेंगे, ये एक फंदा उल्टा, फिर धागे को पीछे एक फंदा ऐसे सीधा बैक लूप से। कितने हो गए? सात हो गए। फिर धागे को अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे एक फंदा सीधा, धागे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा सीधा बनाए, उल्टा बना लेंगे। ये देखिए हमारे दस फंदे हमारे बन गए हैं। अब यहाँ पर देखिए लास्ट में उल्टा फंदा बना हुआ है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हमने ऐसे सीधा बना लेना है। यानी कि हमने सिर्फ काउंट बटन पट्टी में सिर्फ दस फंदों की करनी है, थोड़ा सा अच्छा लगे चेन बन जाएगी ऐसे। तो एक फंदा हमने और सीधा बना लिया है। अब यहाँ पर देखिए, ये देखिए छः सिलाइयाँ हमने उल्टी उल्टी बनाई है। पहले मैं ये वाली छः सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बना लूँगी क्योंकि हमने ये बॉर्डर बनाना है, तो छः सिलाइयाँ हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। देखिए ये पूरे फंदे हम उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। सिर्फ बटन पट्टी हम बनाएंगे और छः सिलाइयाँ कंप्लीट ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं छः सिलाइयाँ बना लेती हूँ, सीधी तरफ से भी उल्टा और उल्टी तरफ से भी उल्टा यहाँ तक बनाएंगे, और बाकी जो बटन पट्टी है उसको हमने वैसे ही बनाना है। तो मैं पहले इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए हमने सीधी तरफ से उल्टा उल्टा बना लिया है। अब उल्टी तरफ से देखिए यहाँ तक हम बना लेते हैं, जहाँ तक हमने बटन पट्टी बनाई थी ना वहाँ तक हम बना लेते हैं उल्टा उल्टा। फिर मैं आपको दिखाती हूँ बटन पट्टी कैसे बनाएंगे। इसको पहले मैं बना लेती हूँ उल्टा उल्टा। बटन पट्टी के दस फंदे हम छोड़ देंगे, बाकी हम सब उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारे दस फंदे बटन पट्टी के। तो इसको देखिए कैसे बनाएंगे। यहाँ इस तरफ से ये उल्टा था ना, तो यहाँ से इसको सीधा बनाएंगे। ये देखिए ऐसे लेंगे बैक लूप से और ऐसे सीधा बना लेंगे। फिर धागे को अपनी ओर करेंगे और उल्टा बनाएंगे एक फंदा, फिर ऐसे लेंगे इसको सीधा बनाएंगे, धागे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। मतलब एक फंदा सीधा और एक उल्टा बनाना है बस। तो ये देखिए हमारा देखिए यहाँ से बॉर्डर भी बनना स्टार्ट हो गया है।
तो ये देखिए हमने बॉर्डर बना लिया। अब बाकी के सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बना लेने हैं। दो सिलाइयाँ हमारी हो गई है, हमें छः सिलाइयाँ बनानी है। उसके बाद हमने ये बॉर्डर बनाना है, ठीक है। फिर मैं इसको बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ छः सिलाइयाँ बनाने के बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैं बटन होल भी बना देती हूँ इसमें। तो देखिए एक फंदा हमने ऐसे ले लेना है, फिर ये वाला फंदा उल्टा बनाएंगे, ये सीधा उल्टा, और ये दो फंदे हमने देखिए ये सीधा वाला और ये उल्टा वाला, इसको हमने सीधा बना लेना है, ठीक है। फिर ये देखिए ऐसे फंदे में जाली भी डालेंगे और ये वाला फंदा सीधा बना देंगे। ये देखिए दो का एक कर दिया था और जाली डाल दी, तो फंदे हमारे बराबर ही रहेंगे। ये देखिए सीधा बना दिया। अब ये वाला फंदा उल्टा, फिर ये वाला फंदा ऐसे सीधा, ये वाला फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर देखिए हमारी जाली भी पड़ जाएगी। तो देखिए फ्रेंड, फ्रेंड्स ये हमने देखिए ये हमने ग्यारह दस फंदों की हमने देखिए बटन पट्टी बना ली। ये देखिए और ये देखिए एक फंदा हमने ऐसे ही सीधा बनाया, लेकिन इसको हमने इसी में ही काउंट करना है, ठीक है, क्योंकि हमारी दस फंदों की बटन पट्टी है और एक फंदा हमारा इस तरफ से ही है, क्योंकि ये चेन अच्छी लगेगी इसलिए मैंने ये चेन सीधी सीधी बनाते हुए चले जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ये उल्टा फंदा है। अगर आपको ऐसे ही बनाना है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। अगर ये ऐसे एक फंदा ये वाला सीधा बना देंगे तो देखिए देखने में भी अच्छा लगेगा। तो अब चलिए design को यहाँ से बनाना स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये, ये वाला जो design है ना, बॉर्डर design, ये वाला मैं बना रही हूँ। इसको मैं set करना दिखा रही हूँ आपको कैसे इसमें set करेंगे। तो ये देखिए एक फंदा, ये दो फंदे हमने देखिए उल्टे बना लिए, फिर धागे को पीछे करेंगे, ठीक है, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर यहाँ धागे को अपनी ओर करेंगे और ये जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, ये देखिए एक जाली पड़ गई है हमारी। फिर जाली डालते हुए पांच फंदे सीधे बनाएंगे। ये देखिए एक फंदा हो गया, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, अब इन तीन फंदों में तीन का एक करेंगे। तो इस फंदे को उतार के ऐसे सीधा कर लेंगे और ऐसे बैक लूप से तीन का एक कर देंगे और दो फंदे ये देखिए सीधे। फिर यहाँ तीन फंदे हमने ये देखिए आगे से सिलाई डालते हुए तीन का एक करना है और फिर देखिए ये हम तीन का एक कर दिए। फिर पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, फिर जाली डालेंगे, धागे को अपनी ओर करेंगे और ये वाला फंदा हमने सीधा बना लेना है। एक फंदा हमने सीधा बना लिया जाली डालते हुए, जैसे यहाँ पर देखिए ये जाली डालिए और फिर जाली, ये जाली डालते हुए एक फंदा और सीधा बना लेंगे। ठीक है, यहाँ से लेकर देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे तेईस फंदों का design है। फिर से देखिए रिपीट करेंगे, फिर धागे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, जाली डालेंगे, एक फंदा फिर से सीधा बनाएंगे, फिर जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बना लेंगे। ठीक है, यानी कि एक फंदा हो गया, पांच फंदे बनाने हैं, दो, तीन, चार और ये पाँच, पांच फंदे सीधे बना लिए। फिर यहाँ पर देखिए तीन का एक करेंगे, इस फंदे को सीधा कर लेंगे और ऐसे बैक लूप से तीन का एक करेंगे, दो फंदे बीच में सीधे बनाएंगे और फिर इसको आगे से सिलाई डालते हुए तीन का एक करेंगे। ठीक है, फिर पांच फंदे फिर से सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पांच फंदे सीधे, फिर जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर जाली डालते हुए एक फंदा सीधा और फिर लास्ट में ये देखिए तीन, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब ये हमारे देखिए एक्स्ट्रा फंदे थे ना, इनको भी आप चाहे सीधा बना लीजिए, चाहे उल्टा बना लीजिए, चाहे यहाँ पर कोई design और बना दीजिए, या आप उल्टा उल्टा ऐसे बनाकर इसको कंप्लीट कर सकते हैं।
ऐसे उल्टा उल्टा मैंने इसको बना लिया है पूरा, ठीक है? क्योंकि ये हमारा जब हम इसको देखें, ऐसे स्टिच करेंगे ना तो ये इसमें ही आ जाएगा, ठीक है? ये देखिए मैंने design डाल दिया है और इस बॉर्डर का मैंने design पहले भी शेयर किया हुआ है, वहाँ पे जाकर आप पूरी वीडियो देख सकते हैं। इसमें सिर्फ मैंने ये डालना बताया आपको कैसे हम इसमें डाल, डालेंगे design को। और देखिए यहाँ से भी हम इस फंदों को उल्टा बना लेंगे। देखिए तीन छः छः फंदे हमने उल्टे बना लिए, फिर ये देखिए ये सीधा दिख रहा है ना, इसको सीधा बनाएंगे और बाकी सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। जैसे बीच में हमने उल्टे बनाए थे ना, तो उस फंदे को हमने सीधा बनाना है सिर्फ। तो बॉर्डर की मैंने आपको पूरा बॉर्डर design आप अपलोड किया हुआ है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। ये देखिए ये वाला फंदा हमने यहाँ से उल्टा बनाया था, तो इस तरफ ही इसको सीधा बनाना है। बाकी बाईस फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, ठीक है। उल्टा बनाया था ना सीधी तरफ से, उसको सीधा बनाना है। बाकी हमने सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं। तो यहाँ देखिए ये बॉर्डर, ये वाला फंदा सीधा है, इसको सीधा बनाएंगे। ये वाला उल्टा है, इसको उल्टा, ये उल्टी तरफ से मैं दिखा रही हूँ आपको। और ये वाला देखिए उल्टा है ना, इसको उल्टा बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा हम इसको सीधा बनाएंगे। ये जाली वाला फंदा है, ये वाला उल्टा।
मिला?
तो ये देखिए ये हमारी बटन होल बन गया है। और ऐसे ही कैप कैप पर थोड़े थोड़े दस बारह सिलाइयों बाद हमने ये बटन होल बनाते जाना है। ये आप अपने अकॉर्डिंग देख लेंगे कि कैसे हमने बटन होल डालने हैं। मतलब यहाँ डाला है, फिर दस बारह सिलाइयों बाद फिर से हम बटन होल बनाएंगे, ऐसे ही बनाते चले जाएंगे। तो ये देखिए मैंने design इसमें डाल दिया है, design भी हमारा बनने लगा है। अब मैं दूसरा आपको दिखा देती हूँ दूसरी साइड का कैसे हम design को डालेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा left साइड का पार्ट है और यहाँ तक मैंने देखिए तीन सिलाइयाँ बना ली हैं उल्टी उल्टी। और यहाँ पर ये देखिए बटन पट्टी भी हमने बना ली है।
अब हमने ये वाला design set करना है, कैसे सेट करेंगे? जैसे हमने यहाँ पर सेट किया था ना ये वाला तो देखिए इस तरफ़ हमारी बटन पट्टी है, ये वाली बटन पट्टी हमारी इस तरफ़ थी और ये हमारी बटन पट्टी ऐसे। और हमने design यहाँ से सेट करना है। पहले हमारे देखिए छः फंदे हमारे एक्स्ट्रा थे ना यहाँ पर, हम छः फंदे पहले एक्स्ट्रा बना लेंगे। उल्टे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे बना लिए। अब यहाँ से हमारा design स्टार्ट होगा। तो एक फंदा उल्टा। और देखिए जैसे हमारे यहाँ पे था ना, एक फंदा हमारा उल्टा था, तीन तीन छः और एक फंदा यहाँ उल्टा था ना, सेम वैसे ही हमने देखिए एक फंदा उल्टा बना लिया, फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर जाली डालेंगे, पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे, फिर तीन का एक करेंगे, इस फंदे को उठाकर सीधा कर देंगे और ऐसे तीन का एक कर देंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक, दो। फिर ऐसे आगे से सिलाई डालते हुए तीन का एक करेंगे, उनको पहले ढीला कर लेंगे और यहाँ से तीन का एक कर देंगे। ठीक है? तीन का एक करने के बाद फिर से पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे। फिर उसके बाद देखिए जाली डालेंगे यहाँ पे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर जा एक फंदा सीधा और फिर एक फंदा फिर से यहाँ से फिर से हमारा design स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ तक हमारा, यहाँ से हमारा देखिए design स्टार्ट हुआ था और यहाँ तक हमारा तेईस फंदों का design हो गया है। अब फिर से स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागे के पीछे करके एक फंदा सीधा, फिर धागे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर जाली डालते हुए पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागे को सीधे करेंगे और यहाँ ऐसे तीन का एक कर देंगे, फिर दो फंदे सीधे, एक, दो, और फिर देखिए ये तीन फंदों का एक करेंगे और पांच फंदे फिर से सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच फंदे सीधे, फिर धागे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर देखिए जाली डालते हुए एक फंदा सीधा।
अब यहाँ पर ये फंदा देखिए उल्टा बना लेंगे और ये लास्ट वाला भी एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ देखिए ये सीधा है ना, तो इसको चाहे आप ऐसे उतार लीजिए तो ये सीधी सीधी एकदम फली आएगी। तो ये देखिए बॉर्डर, ये हमारा बटन पट्टी है, इसको हमने बटन पट्टी बना लेना है। बाकी जो हमारा बॉर्डर design है वो हमने बनाते हुए चले जाना है। ये एक फंदा सीधा और उल्टे का design है बस बटन पट्टी का। ये देखिए बटन पट्टी हमारी बन गई है। और ये जो बॉर्डर design है इसकी मैंने फुल वीडियो है ना अपने चैनल पे अपलोड की हुई है, आप वहाँ जाकर डिटेल में देख सकते हैं। मैंने सिर्फ आपको ये इसमें एडजस्ट करना बताया कि कैसे हम एडजस्ट करेंगे। और उसके बाद जब हमारा ये बॉर्डर बन जाएगा ना, दोनों उस पर हम बना लेंगे, तो उसके बाद देखिए ये वाला design मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे हम इसके ऊपर ये वाला set करेंगे। ये देखिए बॉर्डर बनाने के बाद मैंने इस design को set किया है। देखिए बहुत ही सुंदर लगेगा जब आप किसी भी cardigan में इसको एडजस्ट करेंगी और बहुत सुंदर लगेगा। ये मैं लार्ज साइज का बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स मैं नेक्स्ट वीडियो में ये वाला design आपके साथ शेयर करूँगी। पहले मैं ये बॉर्डर बना लेती हूँ और बॉर्डर के जो design है मैंने पूरा फुल वीडियो चैनल पे अपलोड की हुई है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.